नमस्का दोस्तों मैं निख़त बोल्ड स्काई में आपका स्वागत है खान पान से जुड़ी गलत आदतों की वजह से लोगों में मुटापा, ब्लड प्रेशर और डायविटी जैसी खतरनाज बिमारियां हो रही हैं इन बिमारियों से बचरी का सबसे आसान उपाय, खान पान और लाइफस्काईल में बदलाव है कुछ चीजों का सेवन एक साथ करने से आपको दोगुना फायदा मिलता है दही और प्यास खाने से आपकी सेहत को कई फायदे मिल सकते हैं दही और प्यास में मौजून गुण शरीर को ठंड़क देने के अलावा आपके पाचंतंत्र को भी दुरुस्त रखने का काम करते हैं तो आइए जानते हैं सेहत के लिए दही और प्यास खाने के फायदे दही और प्यास खाने के फायदे इन दोनों फूट्स की तासीर ठंडी होती है इसलिए इनका एक साथ सेवन करने से कोई नुकसान भी नहीं होता है धही में मौझूद गुंद शरीर को ठंडा रखने और पाचन तंत्र को ठीक करने में फायदे मन्द होते हैं वही प्याज में भी कई ऐसे गुंद पाए जाते नाने के लिए दही और प्यास का सेवन बहुत फायदेमंद होता है दही और प्यास खादे से आपकी आतों को फायदा मिलता है और पेड़ में खराबी की समस्या से छुटकारा भी मिलता है दही में मौझूद गुंद आतों में फायदेमंद बैक्टेरिया बढ़ाने का काम करते हैं स्किन के लिए हैं फायदेमंद दही और प्यास खाना स्किन के लिए भी बहुत फायदेमंद माना जाता है इसमें मौझूद गुंद आपकी स्किन को बहतर बनाते हैं और कई समस्या उसे छुटकारा दिलाने में फायदेमंद होते हैं इम्मियूटी बढ़ाने में है फायदेमन दही और प्यास खाने से आपके शरीर की रोग्प्रतीरोगशंता यानि इम्मिnt होती हैं इन दोनों में मुझूद गुंट शरीर की इम्मिनिटी बढ़ागर बेमारी और संकमन्ट से लड़ने की शंता बढ़ाते हैं हाई ब्लड प्रेशर में हैं फायदेमंद हाई ब्लड प्रेशर की समस्या में दही और प्यास का सेवन बहुत फायदेमंद होता है विशेशग्यों के अनुसार दही का सेवन करने वाले लोगों में हाइप ब्लड प्रेशर की समस्य का खत्रा अन्य लोगों की तुलना में बहुत कम होता है हड्यों के लिए हैं फायदेमंद फिलाल इस वीडियो में इतना ही वीडियो को लाइक, शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिये तक